Hello friends, welcome to my channel जय माता दी। आप सभी को चैत्र नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ चैत्र नवरात्रि व्रत की पूजन सामग्री। फ्रेंड्स, नवरात्रि की पूजा आप चाहें तो घर के मंदिर में भी कर सकते हैं, नहीं तो आप माता के लिए अलग से चौकी या फिर आसन लगा सकते हैं। तो मैंने माता के लिए चौकी ले ली है, आप आटा भी ले सकते हैं।
चौकी
पर बिछाने के लिए आप लाल रंग का वस्त्र ले सकते हैं, नहीं तो मार्केट में इस तरह के वस्त्र मिलते हैं चौकी पर बिछाने के लिए, आप वो भी ले सकते हैं। इसके बाद हमने भगवान गणेश जी की मूर्ति ली है। किसी भी पूजा में भगवान गणेश जी की पूजा अनिवार्य होती है तो आप मूर्ति ले सकते हैं, नहीं तो आप सुपारी को भगवान गणेश जी का रूप मान करके उनकी पूजा कर सकते हैं। उसके बाद मैंने दुर्गा माता की मूर्ति ली है, आप चाहें तो फोटो भी ले सकते हैं। अब हमने पूजा करने के लिए यहाँ पर रोली ली है, चंदन लिया है, अक्षत लिए हैं। अक्षत आपको टूटे हुए नहीं लेने हैं। फ्रेंड्स, पूजा में अक्षत टूटे हुए नहीं लिए जाते हैं, साबुत अक्षत का ही प्रयोग पूजा में किया जाता है, इस बात का हमें ध्यान रखना होता है। इसके बाद हमने माता के लिए सिंदूर लिया है।
अब
मैंने माता की आरती करने के लिए शुद्ध देसी घी का दीपक लिया है। फ्रेंड्स, आरती के लिए हमें अलग से ही दीपक का प्रयोग करना चाहिए।
जो
दीपक हम माता के सामने प्रज्वलित करते हैं, जैसे अखंड ज्योत मैंने ली है, इस दीपक से हम आरती नहीं करेंगे, इसको हम माता के सामने प्रज्वलित रहने देंगे। आरती के लिए हम अलग से ही दीपक की व्यवस्था करेंगे, चाहे तो आप कपूर आरती कर लें। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, अगर आप अखंड ज्योत जलाते हैं तो आप अखंड ज्योत के लिए एक बड़ा सा दीपक ले लें, साथ में आप अखंड ज्योत की बाती भी ले लें। यहाँ पर मैंने मौली ली है पूजा में प्रयोग करने के लिए, इत्र लिया है, गंगा जल लिया है। गंगा जल हमारी पूजा में प्रयोग होता है, साथ में कलश की स्थापना करते हैं तो उसमें भी गंगा जल का प्रयोग किया जाता है। भगवान गणेश जी के लिए मैंने जनेऊ लिया है, धूप बत्ती ली है, कुछ दक्षिणा ली है मैंने माता को अर्पित करने के लिए। आप चाहें तो माता को प्रतिदिन कुछ दक्षिणा अपनी सामर्थ्य के अनुसार अर्पित कर सकते हैं, नहीं तो आप अंतिम दिन यानी नौमी या फिर अष्टमी के दिन भी माता को इकट्ठे एक साथ दक्षिणा अर्पित कर सकते हैं। इसके साथ हम माचिस ले लेंगे। यहाँ पर मैंने एक प्लक्कर लिया है। यदि आप नवरात्रि की पूजा में अखंड ज्योत जलाना चाहते हैं तो यह प्लक्कर ज्योत को ठीक करने में काफी मदद करता है। इसके बाद कलश की स्थापना करने के लिए मैंने यहाँ पर हल्दी की गांठ ली है, सुपारी ली है, लौंग का जोड़ा, इलायची लिया है, साथ में एक सिक्का भी लिया है। यह सभी सामग्री कलश में डाली जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स, नवरात्रि की पूजा में हमें अनाज की आवश्यकता होती है, तो अनाज के रूप में आप चाहें तो गेहूं ले लें या जौ भी ले सकते हैं या फिर आप अक्षत ले सकते हैं। इसके बाद मैंने माता रानी को भोग लगाने के लिए कुछ मिठाई ली है। माता रानी को आप बतासे, लौंग का जोड़ा, इलायची का भोग प्रतिदिन लगाएं।
इस
इसके अलावा फ्रेंड्स, आप माता रानी को प्रतिदिन मेवा का भी भोग लगा सकते हैं। आप चाहें तो घर पर माता रानी के लिए खुद भोग बना करके भी प्रतिदिन अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद मैंने हवन करने के लिए कपूर लिया है।
हैं।
कपूर नवरात्रि की पूजा में बेहद जरूरी होता है, तो आप जरूर से ले लें। यहाँ पर मैंने इलायची ली है। साथ में फ्रेंड्स, नवरात्रि की पूजा करने के लिए हमें लौंगें जरूर लेनी चाहिए। लौंगें लेते वक्त हमें ध्यान रखना चाहिए कि लौंगें फूल वाली होनी चाहिए, बेकार लौंगें, बिना फूल वाली लौंगें हमें नहीं लेनी चाहिए। इसके बाद हमने यहाँ पर शुद्ध देसी घी लिया है। इसके अलावा मैंने धूप सामग्री ली है। यहाँ पर मैंने उपले लिए हैं, हवन कुंड लिया है। तो आप इन सभी सामग्री की व्यवस्था हवन करने के लिए करें। आपको अगर उपला नहीं मिलता है तो आप आम की लकड़ियों से भी माता रानी का हवन कर सकते हैं। इसके बाद मैंने माता रानी को भोग में अर्पित करने के लिए फल लिए हैं। आप कोई भी मौसमी फल माता रानी को भोग में अर्पित कर सकते हैं। इसके अलावा हमने माता रानी को कुछ सुहाग की सामग्री अर्पित की है। सुहाग की सामग्री आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार पाँच, सात या फिर ग्यारह या फिर सोलह श्रृंगार ले सकते हैं।
इसके अलावा मैंने माता रानी को पुष्प अर्पित करने के लिए पुष्पों की माला ली है। भगवान गणेश को अर्पित करने के लिए मैंने दूब घास ली है। कलश के मुख पर लगाने के लिए मैंने अशोक के पत्ते लिए हैं। आपको आम के पत्ते मिल जाते हैं तो आप आम के पत्ते भी ले सकते हैं। इसके बाद मैंने कलश की स्थापना करने के लिए जटा वाला पानी वाला नारियल लिया है। साथ में हम कलश की स्थापना करने के लिए पीतल का, मिट्टी का या फिर तांबे का कलश भी ले लेंगे। इसके अलावा हमने माता रानी को अर्पित करने के लिए लाल चुनरी ली है। आप एक लाल चुनरी नारियल पर लपेटने के लिए भी ले सकते हैं। लाल चुनरी नहीं है तो आप लाल कपड़ा भी नारियल पर लपेट सकते हैं। वो भी नहीं है तो आप नारियल पर वस्त्र रूपी मौली लपेट करके भी कलश पर विराजित कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, नवरात्रि में दुर्गा सप्तशती का पाठ प्रतिदिन किया जाता है। दुर्गा चालीसा का पाठ प्रतिदिन किया जा सकता है। तो आप अपनी सुविधा के अनुसार कोई भी पाठ प्रतिदिन कर सकते हैं। अगर आप जवारे बोना चाहते हैं तो जवारे बोने के लिए आप कुंडा ले लें, साथ में आप मिट्टी भी ले लें। मिट्टी शुद्ध जगह की होनी चाहिए, किसी गंदी जगह की मिट्टी नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा जवारे बोने के लिए आप जौ ले लें। जौ को आप एक रात पहले भिगो दें, जिससे हमारे जवारे अच्छे निकले। जौ नहीं है तो आप गेहूं को भी भिगो सकते हैं, गेहूं से भी हम जवारे उगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना, कमेंट में जय माता दी अवश्य लिखना। धन्यवाद। जय माता दी।